परिक्षा के अंद्र सुल्तानगंज गंगा घाट पर उमड़ा शिप भक्तों का सैलाव हर हर महादेव के जैकारों से गुंजता रहा कावरिया पत्थ श्रावणी मेला की तयारी को लेकर मेर और नगर आयुक्त ने किया गंगा घाट का निरिक्षन बहतर तयारी के दिये निर्देश जल संचे को लेकर जागो बिहार संस्थाने शुरू की मुहीं बारा नसी से आये एक्सपर्ट ने घार में वाटर हार्वेस्टिंग तयार करने की कही बात और भागलपूर में आयुजीत बिहार राज बेडमिंटन टूनामेंट फाइनल मैच का हुआ समापन विभिन जिलों से आये 150 परति भागियों ने लिया हिस्सा और अब खबरें विस्तार से हमेशा विवादों में रही लौपरिक्षा एक वार फिर विश्विद्याले प्रशासन की लापरवाही के कारण विवाद का कैंदर बन गया परिक्षा शुरू होने के फूरू रैफ जवानों की परति न्यूकती और CCTV केमरे लगाने की मांग केंदरा धिक्षक प्रोफेसर राम परवेश शिंग ने विश्विद्याले प्रशासन से की थी लेकिन लग परिक्षा को विश्विद्याले प्रशासन ने समान परिक्षा करार देते हुए केंदरा धिक्षक की मांग को खारिज कर दिया जिसका परिणाम गुरुवार को लोग परिक्षा में देखने को मिला जब परिक्षार्थी और परिक्षा नियंतरक प्रोफेसर अरुन कुमार सिंग आपस में भिड़ गए दरसल विशुविद्याले के बहु उदेशिये परशाल में तीन वर्सिये लोग कोर्स के संबेश्टर फाइब की परिक्षा चल रही थी इस दोरान परिक्षा नियंतरक ने कदाचार के आरोप में परिक्षार्थी धर्मराज को नकल करते पकड़ लिया और निसकासित कर दिया इसके बाद च्छात्र और परिक्षा नियंतरक के बीच जम कर नोक जोख हुई आज परिच्छा जो प्रारंब हुई बड़ी अच्छे धंसे प्रारंब हुई इसके कुछ देर के बाद एक छात्र जो है गेस पेपर निकाला उसमें हमारे परिच्छान यंत्रक्ष डॉक्टर अरुन कुमार सिंग जी थे वो नीचे में ही वेरेशन ड्यूटी कर रहे थे सह प्रारंबाओ के साथ का मुख्य किया और उसने कौपी च्छीन लिया कौपी च्छीन कर नीचे चला आया हम लोग उने सूचना है पदा अधिकारियों को दिये प्रतिकुलपती महदे को दिये प्रतिकुलपती महदे आये फिर तमाम अधिकारी आ गये और आने के बाद फिर जो है कदाचारका रोल टर्ज किया गया और करवाई यूर। दर्ज किया रही है। एक नयन्यम्त legislation ट्रज किया गया दो-तीन जो है विडियो ग्राफिक करॉए है पॉन-खते। बिशातर रेकोपक्र Hutchा में उसका नामराज मामला विगरता दे की बात कही वहीं परिक्षार्ती धर्मराज ने परिक्षा नियंतरक और केंद्रा धिक्षक पर कई आरोप लगाते हुए मामले को राजभवन तक ले जाने की बात कही रहा सवाल एक्सपेल्शन करने का प्रयास करने का तो मैं आपको बता दूँ यह कैसा एक्जाम नहीं लेना चाहा रहे थे हमने जबरदस्ती प्रेसर बनके एक्जाम दिलाया है जिसका नतीजा यह है कि वह हमारा कॉपी पकड़के जबरदस्ती फ़ाड़ दिये यह प्रस्नली टार्गेट है मैं आपको बता दूँ रोज यह सब घोटाला काम लगातार इधर मामले को लेकर परिक्षा नियंत्रक प्रोफेसर अरून कुमार सिंग ने कहा कि छात्र धर्मराज गेस पेपर से नकल कर रहा था और पकड़े जाने पर धक्का मुक्की के साथ अभध्र भाषा का परियोग किया फिलाल चात्र के खिलाप विशुविद्याले थाना में एफाई आर दर्ज कराया गया है धक्का मुक्की और बस रूकी किया कंट्रोल में भी जाके सरकारी कामकाज में बादा पहुचाया और आधा कोपी फाड़ा चिदा और अपरे हाथ में लेके चला गया जिसकी फाई आर हो लोग ने किया है वो कोपी भी लेके चला वहीं लोग परिक्षा के दोरान परिक्षा हौल की स्थिती इतनी नाजुक हो गई की मौके पर सदर SDO आसिस नरायन, CTDSP राजवन्स सिंग, नातनगर CEO राजेश कुमार को दंगा नियंतरन वाहन के साथ रेफ और कमांडो फोर्स लेकर पहुचना पड़ा परिक्षा समाप्त होते ही कुछ चात्र प्रशाशनी भवन पहुचे और विस्विद्याले प्रशाशन के खिलाप जम कर नारेवाजी की। पूरे मामले पर कुलपती प्रोफेसर लीला चंदर साहा ने कहा की बहु उद्देशिये प्रसाल की घटना दुर्भाग्य फुर् चुकि वह हमारे वहां जो वीक्षक थे और परिच्छा नियंत्रक थे उन्हों से भी उन्होंने हतापाई की है जो पता चल रहा है तो उसके नाम पर किया गया है और उसके बाद आगे की परिच्छा बोड़ तहेक'd करेगी अभी तो मिनिमम एक साल का एक्सपलशन है अगर परिच्छा बोड़ चाहेगी तो 5 साल तक के लिए एक्सपर्शन कर सकती है विस्विध्याले कभी भी नहीं कहती है कि छोरी करें चात्र तो यह तो चात्र को समयना पड़ेगा का आप ठढ़ने आये हैं और पढ़ाई करने आये है परिच्छा दिजे विस्विध्याले स्रावनी मेले के दूसरे दिन गुरुवार को शिप भक्तों ने सुल्तान गंज उत्तरवाहीनी गंगा से जल्ले कर दिवघर इस्थित भगवान भोले नाज जयोतरलिंग पर जलाविशे करने रवाना हुए इस से पूर्व सुल्तान गंज गंगा घाट और जहाज घाट पर गंगा असनान के लिए कामरियों की भीड उमड पड़ी इस दोरान बोलबम और हरहर महादेव के नारों से सुल्तान गंज गंगा घाट गुंजायमान हो उठा उमस्वरी, गर्मी और चिल्चिलाती धूप के कारण सिभ भक्तों को परेशानियों का सामना करना पड़ा फरसासन की लाफरवाही के कारण गुरुबार की सुबह से ही पूरे शहर जाम की चपेट में आ गया जिससे की कामरियों को और भी ज्यादा प्रेशानियों का सामना करना पड़ा सरावनी मेले की शुरुआत होते ही सुल्तानगंज रेलवे इस्टेशन पर पाइकेट मार नशांखुरानी गिरोष शक्रिये हो गया है जिसके कारण इस्टेशन पर पुलीस जवानों के अलावा साधे लिवास में सी आर पी अफ जवान की तैनाती की गई है शावन मास की शुरुआत हो चुकी है और इसी के साथ गंगा घाटों पर अधिकारियों एवं जनपरती नीधियों का दोरा भी शुरू हो चुका है गुरुबार को भागलपूर के एसम कॉलेज सीडी घाट एवं बरारी गंगा घाट का महापौर सीमा सा नगर आयूक्त जे प्रियदर्शनी एवं उफ महापौर राजेश वर्मा ने निरिक्षन किया रविबार को बावा बासुकीना धाम जाने वाले कामरियों की भीड भागलपूर के गंगा घाटों पर जुटेगी कामरियों को किसी परकार की और सुविधा ना हो इसको लेकर नगर आयूक्त एवं मेयर ने कर्मचारियों को कई दिशा निर्देश दिये नगर आयूक्त ने गंगा घाट में फैली और व्यवस्था को देखकर कामरियों की सुविधा के लिए आवश्या कुपाय करने का निर्देश दिया नगर आयुक्त जे पिरिय दर्शनी ने कहा कि कामरियों की सुविदा के लिए गंगा घाटों पर साफ सफाई, लाइटिंग एवं शोचाले की व्यवस्था की जाएगी इसके अलावा कामरिया मार्ग में भी कई कार्य करवाए जाएंगे मौके पर निगम के कई पारशद, अधिकारी एवं कर्मचारी मजूद थे भागलपूर के खर्मन चक में भूगर्व जल संचे को लेकर जागो विहार, जागो संगठन की ओर से एक प्रेस कॉनफरेंस का आयुजन किया गया प्रेस कॉन्फिरेंस में भुगर्व जल संचे के विशेशग्य सजल श्रीवास्तव ने कहा कि कम खर्च में भी वाटर हर्वेस्टिंग सीस्टम बनाया जा सकता है और भागलपूर में जल अस्तर काफी तेजी से नीचे जा रहा है उन्होंने कहा कि भविस्य में जल संकट और बढ़ेगा जिससे बचाओ के लिए सभी घरों में हारवेश्टिंग सिस्टम निर्मान कराना आवश्यक है राजे स्वर्माने कहा कि जल संकट पूरे देश के लिए चिन्ता का विसे है लेकिन इसका समाधान सामाजिक जागरूकता और जल संचे की परिकिरिया को अपना कर किया जा सकता है प्रेस कॉन्टरेंस में मौन्टी जोशी समेट संस्था के कई सदस से महजूद थे चोटे घर जो की तीन सो वर्मीटर तक के घर है उसकी लागत हमारे इसाफ से साथ साथ हजार रुपे मायक्समम आनी चाहिए और हम दोगों से यही अपील करता चाहेंगे कि वह वर्षा जल संचित करें इसी मानसूल से शुरुआत कर लिया क्योंकि अगले दो तीन साल अग बागलपूर के इंडोर बेडमिंटन हॉल में आयो जीत बिहार राजजी सब जूनियर अंडर 13, अंडर 15 बालक एवं बाली का वर्ग बेडमिंटन टुनामेंट का फाइनल मैच गुरुवार को खेला गया इस दोरान अंडर 13 बाइज सिंगल्स, अंडर 13 बाइज डवल्स, अंडर 13 गरल्स सिंगल्स, अंडर 15 गरल्स डवल्स, अंडर 15 बाइज सिंगल्स और 15 बाइज सिंगल्स और 15 बाइज सिंगल्स के फाइनल मैच में खिलाडियों ने जम कर पसीना बहाया और जोरदार खेल द गर्ल्स सिंगल्स अंडर 13 में कार्तिक ने अक्षर अर्थव को पराजित किया। गर्ल्स सिंगल्स अर्थव को पराजित किया। रजाज जमाल, मुख्य मैच रेफरी मिथलेश कुमार, सहित बेडमिन्टन खिलाडी और दर्शक महजूद थे। तूर्णामेंट अभी गुआ है, वो तीन दिनों से चल रहा था। और इसमें लंबग एक सो परचास खिलाडी वाइज अंग गर्स के पाटिसिपेट किये। आज यहां लोग इसका समापन समा रोग कर रहे हैं। आज पाइनल मैचेज अभुचन रहे हैं। और इसमें अंडर 13, अंडर 15 के मैचेज हो रहे हैं। इसमें बालिकावर्ग में, अंडर 13 में सिर्फ सिंगल्स हुआ है। और इसमें अंडर 15 में वाइज अंगर्ज दोनों के सिंगल्स और डबल्स के मैचेज खेले रहे हैं। और आज के शमारो के दूखियाती थी, डॉक्टर एनके यादव, इंडर्शी साव हैं। और वो प्रुस्कार्प चर्ण करेंगे। जुनिया स्टेट चैंपेंशिप है, जो की अंडर 13 और 15 फे बच्चों दिलिये हैं। यह पंदर तारिक से चल रहा है, पंदर तारिक को इसका क्वालिफाइन रांड रहा है। और आज फाइनल है। फुल मिला कि साथ इवेंट है। इसमें की बउज सिंगल संडर 15, गर्ल सिंगल संडर 30, बउज सिंगल संडर 15, बउज दबल संडर फिफ्टी, और गर्ल सिंगल संडर 50। रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए आप बने रही है सिल्क टीवी के साथ ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका सौगत है आप देख रहे हैं सिल्क टीवी बेटे और बहु की प्रताड़ना से तंग आकर 90 वर्षिये विर्धार नियाय की गुहार लगाने मधुसूदनपूर थाना पहुच गई थाना ध्यक्ष से शिकायत करते हुए बीर्धा ने बेटे और बहुपर प्रताड़ित करने का आरोप लगाते हुए घर से भगा देने की बात कही बीरधा नाथ नगर के मनस्कामना नाथ रोड की रहने वाली है बुद्दवार की शाम जब विर्धा बेटे की शिकायत थाना ध्यक्ष मनीश कुमार से कर रही थी उसी दोरान किसी ने विरिद्ध महला की फोटो सोशल मीडिया पर वाइरल कर दिया तकरीबन आदे घंटे के बाद बुर्धा के वेटे बाल मुकुंद सा और किशन सा थाना पहुचे और थाना ध्यक्ष से माफ करने की बात कही थाना ध्यक्ष ने दोनों की जमकर कलास लगाते हुए कहा कि कोट का आदेश है अगर अपने माता पिता को प्रताडित करेंगे तो जेल की हवा खानी पड़ेगी इसके बाद दोनों वेटों ने आगे से ऐसी गलती नहीं करने की बात कही और ब्रिद माता को अपने साथ घर ले गए परियटन विवाग बिहार सरकार एवं जिला प्रशाशन के संयुक्त तत्वाधान में सुल्तानगन सिधी घाट पर वहव गंगा महा आरती का आयोजन वैदिक मंत्रो चार के साथ शुरू हुआ जिला प्रशाशन की ओर से सावन महा में परतेक दिन गंगा महा आरती का आयोजन किया जाता है गंगा महा आरती में DCLR वरजेश कुमार ने गंगा फूजन कर आरती की शुरुवात की लोगों ने गंगा को स्वक्ष रखने का संकल्प लिया विश्व प्रसीद स्रावणी मेला में परियाटन विभाग की ओर से सुल्तानगंज के कृष्ण गर मोड के समीप सूचना केंदर का पूर्व केंदरीय मंतरी जै प्रकाश नरानियादव ने जयाए जा लिया पुर्व मंत्री ने सूचना केंदर में लगाये गए प्रदर्शनी की तारिप की पुर्व मंत्री ने केंदर सरकार से सराबनी मेले को राश्टिय मेला का दर्जा देने की मांग करते हुए कहा की देश विदेश से लाखो कामरिया आते हैं और पैदल यात्रा कर भगवान भोले नात का जलाविशे करते हैं जब परकाश नरायन यादव ने कामरियों के बीच फल वितरन किया मौके पर अर्विंद यादव निरंजन यादव दिलिप गुपता समयत कई राजदनेता माजूद थे भोले नात का करतब है और घरदानी भोले नात गरीब का देवता भोले नात जो किसी का नहीं एक रंग में अगर किसी ने रंगा राजा हो या रानी या गरीब हो या अमीर एक रंग में अगर किसी ने रंग दिया एक बस्तर में तो उसका है और घरदानी भोले नात सब का रंग ए इसलिए हर साल की भाति इस साल भी जो समाजी कार्ज करता है जो समाजी के नेता है और हमारे राष्टी जमता दल्ग परिवार के सभी जो है जितने भी नेता साथी कार्ज करता और जो है सभी उपस्ति सभी भाई है नवगचिया बजार में खरीददारी करने पहुचे बैक्ति से दिन धाड़े छिंतरी की घटना को अंजाम देकर भाग रहे शातिर चोर को बेवसाईयों ने धर दबोचा इसके बाद चोर की जम कर धुनाई हुई दरसल कपड़े की खरीदारी करने पहुचे बैपारी से चोर ने 16,000 रुपे जपट कर भागने लगा इसके बाद पीडित ने सोर मचाना शुरू कर दिया उसी दोरान बैपारियों ने माल गोदाम के समीप चोर को पकड़ लिया घटना की सूचना मिलते ही मौके पर पहुची नवगचिया पुलिस ने चोर को गिरफतार कर लिया भागलपूर के विक्रम शिलाप पहुचपत के समीप बुद्धवार की देररात ट्रक और आटो की टकर में एक यूवक की मौत मौके पर ही हो गई मिर्तक यूवक की पहचान उत्तर प्रदेश के सहारनपूर निवासी मौहमत परवेज के रूप में हुई है मिर्तक परवेज गुरहट्टा चौक इस्थित भारत फरनीचर में सेल्समेन के पत पर कारे रत था बुद्धवार को वकाया पेमेंट वसूली करने नवगची आ गया था जहां देर रात आटो से भागलपूर लोटने के दोरान ट्रक की चपेट में आने से उसकी मौत हो गई गटना की सूचना मिलते ही मौके पर पहुची परवत्ता पुलीस ने शब को कबजे में लेकर पोष्ट माटम के लिए भेज दिया है समवेद संस्था की ओर से आयोजीत छे दिवसिय नाटिय कारिशाला के तीसरे दीन गुरुबार को भागलपूर के जीवराजी का धर्मशाला में एन एशडी नई दिल्ली से आये आलोक रंजन ने पटखता लेखन समेत नाटक की कई वारिकियों के बारे में बताया इस दोरान विभिन सावाजीक एवं नाटिय संस्थाओं के कलाकारों ने कारिशाला में हिस्सा लिया और नाटकला से जुड़ी कई महतपूर जानकारी ली ट्रेनर आलोक रंजन ने कहा कि आमतोर पर परिवार नाटकला के छेतर में जाने के लिए सफोर्ट नहीं करते हैं जबकि आज हर छेतर में कमपेटिशन है सही गाइड लाइन, कड़ी महनत और लगातार प्रैक्टिस से इस छेतर में भी केरियर वनाया जा सकता है समवेत के निदेशक विक्रम ने कहा कि भागलपूर में रंग मंच के छेतर में काफी युवा हैं जो सही प्रैशिक्षन नहीं मिलने के कारण अपनी योगता का सदूपयोग नहीं कर पाते हैं इसलिए कारिक्रम आयुजीत किया गया है यह जानना और यह बताना चाहता हूं लोगों को कि आप इस फिल्ड में कैरियर बनाना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको यह जानना जरूरी है कि इस फिल्ड के लिए हमारे भीतर क्या एबिलिटी होनी चाहिए और उस ability लाने के लिए हमें किन चीजों पर काम करना चाहिए तो उसके लिए जरूरी है सर्वप्रतम अभीनेता का जो tools होता है Body, Mind, Emotion and Voice आप इन चारो tools पर काम करेंगे तब जाके आप उस label के कलाकार हो पाएंगे और अंत में चलते चलते एक बार फिर नजर डालते हैं आज के headlines पर Headlines sponsored by Oxamine Group of Companies, Plots, आसान मासिक किस्तों पर Law परिक्षा के दौरान कदाचार करते हुए छात्र नेता गिरफतार जम कर हुआ बवाल, पुलिस छाबनी में तब्दिल हुआ परिक्षा के अंद्र सुल्तान गंज गंगा घाट पर उमड़ा शिप भक्तों का सैलाव हर हर महादेब के जैकारों से गुंजता रहा कावरिया पथ श्रावनी मेला की तयारी को लेकर मेर और नगर आयुक्त ने किया गंगा घाट का निरिक्षण बेहतर तयारी के दिये निर्देश जल संचय को लेकर जागो बिहार संस्थाने शुरू की मुहीम वारा नसी से आये एक्सपर्ट ने घर में वाटर हार्वेस्टिंग तयार करने की कही बात और भागलपूर में आयुजीत बिहार राज बेडमिंटन टूनामेंट फाइनल मैच का हुआ समापन विभिन जीलों से आये 150 परति भागियों ने लिया हिस्सा हिलाल इस मुलेटिन में इतना ही आप बने रहे है सिल्क टीवी के साथ तब तक के लिए नमस्कार